Draw an Archemedian spiral of one and half convolution, the greatest and the least radii being 75 mm and 15 mm respectively. सबसे पहले तो हम बिगर रेडियस ड्रॉ करेंगे जिसकी वैल्यू है 75 mm। उसके बाद हम स्मॉलर रेडियस मार्क करेंगे जिसकी वैल्यू है 15 mm। जब हमें Archemedian spiral ड्रॉ करने के लिए ऐसे दो अलग-अलग रेडियस प्रोवाइड की हो तब हमारा Archemedian spiral ये दो सर्कल के बीच में ही रहेगा। सपोज ये हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है और हमें Archemedian spiral एक कन्वॉल्यूशन के लिए ड्रॉ करना है, तो हमारा curve यहां से स्टार्ट होके यहां पे खत्म हो जाएगा। बट यहां पे डेटा में है वन एंड हाफ कन्वॉल्यूशन, तो हमारा पॉइंट P यहां से स्टार्ट करके वन कॉन्वॉल्यूशन कंप्लीट करेगा और उसके बाद 180 डिग्री जब कवर करेगा तब ये सर्कल पे आएगा। जब ऐसे दो रेडियस प्रोवाइड की हो तब पॉइंट P पोल के पास नहीं जाएगा, उसका एंड पॉइंट ये सर्कल पे ही होगा और एंड पॉइंट की पोजीशन ये कन्वॉल्यूशन डिसाइड करेगा। सर्कल को सबसे पहले हमें 8 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है। ये होगा हमारा पोल O, ये है पॉइंट P। हम एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन अगर अज्यूम करें, ये होगा हमारा point 1 dash, 2 dash, 3 dash, 4 dash, 5 dash, 6 dash, 7 dash, 8 dash.
Now spiral हमें वन एंड हाफ कन्वोल्यूशन के लिए ड्रॉ करना है, तो टोटल थीटा होगा 360 डिग्री प्लस 180 डिग्री। तो हमें 9 dash, 10 dash, 11 dash and 12 dash, ये फोर एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी मार्क करने होंगे, जिससे हमारा total angle 360 degree plus 180 degree complete होगा। हमने 360 डिग्री को 8 पार्ट्स में डिवाइड किया है, तो 180 के 4 पार्ट्स होंगे। तो टोटल थीटा को हमने 12 पार्ट्स में डिवाइड किया। जब हमारे पास डेटा में capital R and small R available है, वो टाइम पे spiral capital R minus small R distance cover करेगा। यहाँ पे थीटा के हमने 12 पार्ट्स किए हैं, तो capital R minus small R के 12 पार्ट्स करने होंगे। Capital R minus small R की वैल्यू है 60 एम एम, तो हर एक पार्ट की वैल्यू होगी 5 एम एम। नेमिंग हम यहां से स्टार्ट करेंगे, ये होगा पॉइंट वन, टू, उसके बाद हम ओ को सेंटर लेंगे, रेडियस होगी ओ टू वन और एक आर्क लगाएंगे। यहां पे हमें पॉइंट मिलेगा पी वन, यहां पे पॉइंट मिलेगा पी टू, यहां पे हमें पॉइंट मिलेगा P three, P four, P five. Construction आपको लाइट ड्रॉ करना है। पी एट पॉइंट यहीं पे होगा। नेक्स्ट पी नाइन पॉइंट हमें यहां पे मिलेगा। पी टेन उससे आगे यहां पे, पी इलेवन यहां पे होगा और एंड पॉइंट पी ट्वेल्व यहां पे होगा। ये है हमारा P one point, this is our P two point, P three, P four, P5, P6, P7, P8, P9, P10, P11 and end point P12। अगर ये सारे पॉइंट्स को हम एक स्मूथ कर्व से ज्वाइन करेंगे तो हमें Archemedian spiral मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो कि पॉइंट P ने टोटल डिस्टेंस कवर किया 360 डिग्री प्लस 180 डिग्री, तो ये हुआ वन एंड हाफ कन्वॉल्यूशन। अगर ये कर्व में आपको नॉर्मल एंड tangent ड्रॉ करना है तो स्पाइरल कांस्टेंट की वैल्यू होगी linear distance capital R minus small r divide by total angle 2 pi plus pi 3 pi. Dimension के लिए आप ऐसे इनर सर्कल का डायमीटर 30 एंड आउटर सर्कल का भी डायमीटर शो कर सकते हो। ये होगा 150। ऐसे कोई भी कर्व ड्रॉ करो तो आपको कर्व डार्क ड्रॉ करना है, कंस्ट्रक्शन ऑलवेज लाइट होना चाहिए।